चुनाव का सबसे अनोखा शो फिर हाजिर है, चौथा संस्करण Lapete Me Netaji. हमारे साथ कवि हैं और नेता हैं, और जिस अंदाज में कवि नेताओं को लपेटे में लेते रहे हैं इस सीरीज में, वो आप फिर देखेंगे। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारे साथ हैं बनारस से विनोद पांडे साहब, फिर हमारे बीच हैं सैफई से गौरव चौहान, इटावा से रोहित चौधरी और औरैया से अजय अंजाम। लपेटे में लिए जाएंगे समाजवादी पार्टी से अनिल यादव, बहुजन समाज पार्टी समर्थक रितु जी, BJP से नुपुर शर्मा जी और कांग्रेस से आलोक जी। गौरव जी, शुरुआत।
आ, सभी नेता बड़े खूबसूरत लग रहे हैं तो सबको प्रणाम करता हूं और ये मुस्कुराहट कार्यक्रम के अंत तक बनी रहे ऐसी दुआ भी करता हूं और इसलिए आपसे पूरे मंच की तरफ से विनती करता हूं, यूं ही बैठे रहो मुस्कुराते रहो, अपने वादों से सबको लुभाते रहो, हम यूं ही अपनी कविता सुनाते रहे, आप यूं ही लपेटे में आते रहो, आप यूं ही लपेटे। और मेरा पहला प्रश्न, माननीय आलोक शर्मा जी विद्वान व्यक्ति हैं, एक बॉलीवुड में आप सबने सुना होगा ब्रेकअप सॉन्ग चला, यूपी में एक पेचअप सॉन्ग आप लोगों ने क्रिएट कर दिया है, तो सवाल तो बनता ही है। और कहता हूं कि खुद के ही सिद्धांतों का क्यों खंडन कर लिया, खुद के ही सिद्धांतों का क्यों खंडन कर लिया, अरे यूपी की बदहाली का अभिनंदन कर लिया, बोलो राहुल जी ने काहे ये गठबंधन कर लिया, बोलो राहुल जी ने काहे ये गठबंधन कर लिया, तन पर सांप लपेटे खुद को चंदन कर लिया, बोलो राहुल जी ने काहे ये गठबंधन कर लिया, जवाब दीजिए।
देखिए गौरव भाई के साथ मैं भी अपनी आ, आवाज मिलाता हूं और आपसे ही आलोक जी एक सवाल मैं भी पूछता हूं। बीमार पार्टी को ऑक्सीजन मिली दवाई कहते हैं, सही समय पर ली जाने वाली अंगड़ाई कहते हैं, पानी पी पी जिनको कोसा, पानी पी पी जिनको कोसा उनसे हाथ मिला बैठे, क्या इसको ही चोर चोर मौसेरे भाई कहते हैं।
आय हाय, वाह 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 वाह।
बहुत अच्छा लगा, चुटीले सवाल हैं, लेकिन देखिए जिस तरह से पिछले तीन साल से मोदी जी की केंद्र में सरकार आने के बाद,
अरे सवाल आपसे फिर मोदी जी।
मैं समझता हूं कि जिस तरह से देश का ताना बाना, खासतौर पर आर्थिक और सामाजिक ताना बाना विखंडित हुआ देश का, ये हमारे लिए एक जरूरी हो गया कि एक जिस तरह का अहंकारी प्रवृत्ति का शासन आ गया देश के अंदर, आप लड़ा रहे हैं, आप पूरे देश के अंदर डर पैदा कर रहे हैं, उस डर को कम करने के लिए एक जो विकास की गति हमने पिछले दस वर्षों में यूपीए के शासनकाल में पकड़ी वो रुक गई थी पूरी तरह से। नोटबंदी से तीन करोड़ लोग बेरोजगार हो गए थे, उसको ब्रेक लगाने के लिए ये शासन, ये गठबंधन बहुत जरूरी था। जिनको देश की जनता ने इतना भारी बहुमत दिया, उसके बावजूद आर्थिक विकास पूरी तरह से रुक गया, केवल फार्मूले और जुमले हो गए।
सर अभी बोल देंगे, बाकी प्रोग्राम में क्या बोलेंगे?
नहीं, मैं समझता हूं जुमलों से छुटकारा देश को मिले।
आलोक जी ने जो सवाल उठाए हैं उनसे ही जुड़ते हुए मैं सीधे नूपुर जी से एक सवाल पूछना चाहूंगा। भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े शिखर पुरुष से बहुत सवाल इस समय सोसाइटी उठा रही है, उन्हीं को मैं अपने शब्दों में पूछता हूं कि बस इतना बतला दो, असली जनगण मन कब आएगा? बस इतना बतला दो, असली जनगण मन कब आएगा? मनोरंजन तो बहुत हो चुका, जनरंजन कब आएगा? मित्रों और भाइयों बहनों का अंतर्मन पूछ रहा, पक्का बोलो बाहर वाला काला धन कब आएगा?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
बहुत बहुत
ऐसा है नुपुर जी, मेरा भी सवाल भाजपा से ही है, तो मैं एक प्रश्न आप लोगों से पूछता हूं कि वोटों के लिए आपने वादा न निभाया, वोटों के लिए आपने वादा न निभाया, जिनसे थी दुश्मनी उन्हीं से हाथ मिलाया, एक एक बूंद को तेरे अपने तरस गए, एक एक बूंद को तेरे अपने तरस गए, अपने तरस गए, तेरे अपने तरस गए, स्वामी प्रसाद मौर्य को छक छक के पिलाया, स्वामी प्रसाद मौर्य को छक छक के पिलाया।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
तो ऐसा क्यों किया आपने?
आपके आपके जवाब दूंगी। सबसे पहले तो आपका सवाल, एक तो ये बहुत जरूरी है समझना कि जब ये काले धन की बात हुई थी तो सबसे पहले बात यही हुई थी कि भाई बाहर तो कम ही बचा है, घर में ज्यादा है, तो काला धन चाहे यहाँ का हो वहां का हो, काला धन काला धन है, मतलब कि बिना कर दिया हुआ पैसा है, वो किसी तरह सिस्टम में वापस आए, इसमें कोई बुराई नहीं है।
जी।
और दूसरी बात आपकी, देखिए कम से कम 27 साल यूपी बेहाल दूसरों को गाली देके उनकी साइकिल पे तो जाके नहीं बैठे ना। हमारी डेमोक्रेटिक पार्टी लोकतंत्र है, जो जो जुड़ना चाह रहा है पार्टी के अंदर, हमारी पार्टी का सदस्य बन के, वो welcome है।
की क्यों थी ये तो खुद प्रधानमंत्री जी को नहीं पता। पहले उन्होंने कहा कि काला धन वापस आएगा, फिर कहने लगे कि टेररिस्ट एक्टिविटीज खत्म हो जाएंगी, फिर कहने लगे हम डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं इंडिया का, और अब रियल स्टेट पे आ गए हैं। तो ये तो अच्छा, मेरा, मेरा पूरी तो सुन लीजिए, पूरी तो सुन लीजिए गौरव जी, इतनी कृपा तो कर दीजिए, जवाब तो सुन लीजिए हमारा।
अनिल जी आ, अनिल जी आप अनिल जी आप क्या कह रहे हैं? हाँ जी, स्वागत।
अभी तो आपसे तो सवाल ही नहीं था।
तो ये <laughs> नहीं तो मैं उनका उनकी बात पे कह रहा था।
आजकल कांग्रेस की पीड़ा सपा को होती, सपा की पीड़ा कांग्रेस को होती।
नहीं नहीं, ये देश की पीड़ा है, ये देश की पीड़ा है। जो आम आदमी परेशान था नोटबंदी से, डेढ़ सौ से ज्यादा लोग जो मारे गए, जो छोटे छोटे व्यापारियों का व्यापार बंद हो गए, उनकी तरफ से मैं बात कर रहा हूं, ये उनकी पीड़ा है।
चलिए।
जी अनिल जी, आप लोग भी क्या कर रहे हो कि मुफ्त के वादे कर डाले, पेशेंस कहां से आएगा? मुफ्त के वादे कर डाले, पेशेंस कहां से आएगा? चश्मे का बस फ्रेम दिया है, लेंस कहां से आएगा? चश्मे का बस, चश्मे का बस फ्रेम दिया है, लेंस कहां से आएगा? और मोबाइल तो दे दोगे तुम फ्री में, लेकिन बतलाओ मोबाइल में पढ़ने को बैलेंस कहां से आएगा? मोबाइल में पढ़ने को
अनिल जी
देखिए
बैलेंस कहां से आएगा?
और, और सुन लीजिए, ये फ्री के वादे आपने बहुत करे हैं। पांच साल से, पांच साल से सत्ता में हो फिर भी ये लाचारी है। पांच साल से सत्ता में हो फिर भी ये लाचारी है। कमजोर हो जिसकी चिंता में तुम, वो जनता आभारी है। लैपटॉप मोबाइल सब कुछ फ्री में देने वालों क्या लोकतंत्र की मालिक जनता लगती तुम्हें भिखारी है।
आए है, वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे,
बढ़िया रोहित, बढ़िया।
आप एक बात बताइए मुझे, देखिए अकेली समाजवादी पार्टी ऐसी होगी जिसने अपने जो वादे मैनिफेस्टो में किए वो पूरे भी किए हैं।
तो फिर फ्री क्यों बांट रहे हैं?
आप मेरी बात तो सुनिए। आप ब...
वैसे आपके ये झूठे वादे वैसे ही लगते हैं जैसे जै, जैसे बिना सिंदूर के सुहागन।
नहीं झूठे कहाँ? अभी या तो आप या तो आप इन्हें झूठे मान लीजिए, अगर या, एक चीज हो सकती है ना, अगर झूठे हैं तो ये पूरे नहीं हुए, इसका मतलब हमने दिया नहीं है, और दिया है तो भिखारी वाली बात क्यों कह रहे हैं?
वाह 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 वाह,
एक बात कहिए ना।
ऋतु जी बैठी हुई हैं, वो अभी शेष रह गई, उनसे मेरा सीधा प्रश्न है।
स्वागत।
पिच तो वही बनी है लेकिन विकटें कैसे बदल गईं?
आहा
पिच तो वही बनी है लेकिन विकटें कैसे बदल गईं? अब प्रचार करने वालों की शिफ्टें कैसे बदल गईं?
आहा
जब तक नोट नहीं बदले थे तब तक किसी और की थी, नोट बदलते ही बोलो ये टिकटें कैसे बदल गईं?
आए है, वाह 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 वाह,
क्या बात है, क्या बात है।
देखिए हमारे यहाँ अभी भी जिन लोगों को टिकट पहले इशू हुई थी उन्हीं को टिकट मिली।
और मैं, मैं रोकना चाहूंगा, मैं रितु,
कुछ लोग ऐसे थे जो दल बदल के भाग गए लालच में, उन लोगों की टिकट जरूर बदल गई।
रितु जी एक बड़ा पेचीदा सा सवाल है,
लालच क्या थी उनको? उनको क्या लालच थी कि जीतने जीतने की तरफ भागेंगे ना?
नहीं, वो मोदी जी के जुमलों में फंस गए।
तो मैं चाहता हूं आप मेरे इस सवाल का जवाब दें कि सबके, सबके विकास वाला नारा है बहन जी का, धर्म जाति वाली खाई बोलो नहीं पाटा क्यों? और दलित विकास यदि खुला है एजेंडा में, दलितों को ढेर सारा टिकट न बांटा क्यों? नोटबंदी वाला माना असर नहीं था, फिर नोटबंदी वाला माना अस, आप लोग कह रहे थे कोई असर नहीं है, तब मैं कह रहा हूं कि नोटबंदी वाला माना असर नहीं था कोई, नोट वाला हार छोड़ बोलो सहा घाटा क्यों? और जन्मदिन अपना मनाती बड़ी शान से थी, अब की बताओ भला केक नहीं काटा क्यों?
आहा, बढ़िया बढ़िया, अच्छा है, बढ़िया है।
पहली बात तो उनका नाम माया है, और जिसका नाम माया है तो उनको तो मोटो नोटों की जो माला है, फिर उनके लिए तो कोई भी माला हो माया माया ही है।
उन्होंने केक नहीं क्यों काटा, मैं यही जानना चाहता हूँ।
जी अच्छा मा, मायावती जी केक काटें तब कविता, न काटें तब कविता।
आज देख लीजिए, आज देख लीजिए कि देश की जनता,
अभी नोटबंदी,
अच्छा देखिए, आप
देश की जनता को
शांति, ओम शांति।
तीन तीन लोग एक साथ जवाब दे रहे हैं,
सुनिएगा
डिस्कम्फर्ट हुआ, लेकिन
अगर तीन कवि एक साथ शुरू हो
सुनिएगा
राजनीतिक पार्टियों को ज्यादा हुआ।
गए तो मुश्किल पड़ जाएगी फिर।
नुपुर जी, मैं तो
अभी बहुत सारे
अच्छा अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, बोलने नहीं देंगे ये, आप बोलिए।
नहीं नहीं नहीं, फिर हम ऐसा बोलेंगे कि ये नहीं बोल पाएंगे। फिर ठेस जनता को भी पहुंची है। आपने कहा था ये काले धन को लाओगे, जितने चोर नेता हैं जेल में बिठाओगे, और तीन साल बीते हैं, इसलिए ही पूछा है कब तलक यूं जुमलों का झुंझुना बजाओगे, कब तलक यूं जुमलों का झुंझुना बजाओगे।
इसका जवाब 2014 में ही मोदी जी ने कहा था कि जो नेतागण हैं जिनके ऊपर संगीन जुर्म के आ, मामले दर्ज हैं, इनके फास्ट ट्रैक होके इनके जल्द से जल्द इनके कम से कम ऑर्डर्स और जजमेंट आनी चाहिए, ताकि जैसे अभी हाल ही में हमने पिछले हफ्ते देखा है कुछ नेतागण साउथ ऑफ इंडिया में हवा खा रहे हैं जेल की, लेकिन वो बीसियों साल बाद आया वर्डिक्ट है। जरूरी ये है कि ये जो मामले दर्ज है, जो सच में चोर है वो जेल में बिलोंग करता है।
संसद के अंदर अगर सबसे ज्यादा दागी कोई एमपी है तो BJP के हैं, सबसे ज्यादा दागी कैंडिडेट अगर यूपी में है तो BJP के हैं।
अच्छा आलोक जी आप ही बता दीजिए, दरिया भी नहीं किंतु समंदर बना दिया, दरिया भी नहीं किंतु समंदर बना दिया, क्यों आलू बुखारे को चुकंदर बना दिया, क्यों आलू बुखारे को चुकंदर बना दिया, गांधी के घराने में वे पैदा क्या हो गए, उनको भी मुकद्दर का सिकंदर बना दिया।
बढ़िया बढ़िया, हाय हाय, वाह वाह वाह
अच्छा, क्यों लगता है तुमको ये विक्ट्री दिलवाएंगे? सत्तर सालों की कैसे मिस्ट्री सुलझाएंगे? यहां सड़क पर फेंके जाते लोगों के आलू, आप कह रहे आलू की फैक्ट्री लगवाएंगे।
वाह वाह वाह, बहुत अच्छे।
इसी गांधी फैमिली में पंडित नेहरू जी तेरह साल जेल में भी रहे, वो भी देखना चाहिए, समर्पण को भी देखना चाहिए। अगर ऐसा नहीं रहा हो तो आप बताएं। दूसरा,
नहीं, पंडित नेहरू के जेल में रहे, उनका सवाल ये है और जनता का सवाल ये है कि पंडित नेहरू जेल में रहे उसकी वजह से इनको क्यों देखना चाहिए?
उससे आलू की फैक्ट्री का क्या मतलब है?
मैं समझता हूं कि उसके बाद क्या इंदिरा जी का योगदान ग्रीन रेवोल्यूशन से लेकर और तमाम जितने,
नहीं, उनका उन, उनका सवाल है।
नहीं, उससे आलू की फैक्ट्री का क्या मतलब है?
तो संबंध
आप
देखिए मैं
क्या है ये
जवाब दीजिए।
समझता हूं वो वो आलू के चिप्स की बात थी और आलू पर वो चली गई, उसको आप एक विषय को उठाकर अगर पकड़कर रखें तो मोदी जी तो रोज सौ विषय उठा रहे हैं, उनको पकड़ा जाए।
आज आप सरकार की आलोचना करते हैं, इससे पहले आप थे, आपने क्या किया कि ना कष्ट की चिंता ना थी फरियाद की चिंता, कोठी तो बना ली ना की बुनियाद की चिंता, और दस साल घोटालों में केवल जनता ही पिसी थी, क्यों करते रहे बस आप दामाद की चिंता।
और, और, और आ, मैं, मैं और जोड़ देता हूं, उसके बाद आप जवाब देना, क्योंकि ये जनता का सवाल है कि घोटालों से करी कमाई, घोटालों से करी कमाई, उसे कहां ढककर बैठे, पोस्टरों में नहीं दिखे वे, क्यों सबसे हटकर बैठे, पांच साल में बहन प्रियंका वोट मांगने जब आई, पूछ रहे हैं लोग कहां पर जीजा जी छुपकर
मैं समझता हूं कि
ओह, हाय।
बैठे।
क्या बात है, क्या बात।
देखिए, मैं समझता हूँ एक व्यक्तिगत आरोप लगाया गया, जरूर उनका संबंध कांग्रेस से रहा, लेकिन हम जानना चाहते हैं, आपने तमाम घोटालों की बात की, BJP ने बात की, एक दामाद श्री करके पुस्तक भी निकाली, अरे भाई अभी तक तीन साल के अंदर उनके ऊपर कोई भी एक्शन क्यों नहीं लिया?
आ, एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज तो इनके लिए यही है कि भाई दामाद श्री को बचाने के लिए इनकी पार्टी ऐसे भागी है कि जस्टिस ढींगरा कमेटी रिपोर्ट के ऊपर स्टे ऑर्डर तो हुडा साहब ने ही मांगी है, और ये आपको भी पता होना चाहिए।
नहीं, जस्टिस जस्टिस ढींगरा कमेटी की रिपोर्ट को पब्लिकली क्यों नहीं किया?
ये ये पंजाब हरियाणा, सुनिए सुनिए, क्योंकि स्टे ऑर्डर है सर, और वो भी पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का।
नहीं, स्टे तो स्टे तो स्टे तो दो महीने के बाद आया है, दो महीने में क्यों नहीं किया?
नहीं नहीं पिछले नहीं सर, ये मुझे ना ना ना, ये जून, ना ना ना, ये झुटलाइए मत, जुलाई में आई है
उसको नीचे दबा के बैठे हैं आप।
अच्छा देखिए, आप लोग एक दूसरे को ही लपेटे में लेने लगे।
और जुलाई में आई ये रिपोर्ट और जुलाई में ही पहुंच गए हाई कोर्ट। ये एक सच्चाई है इसकी।
आइए मैं मैं तीसरे एंगल पे जाता हूँ। काफी देर से आ, हमारे अनिल यादव जी सपा से बैठे और हम उसी घराने के हैं साहब, आपका जो मेन जहां पर अड्डा है उसी के आसपास हम लोग घूमते हैं।
अड्डा।
तो वहां से एक सवाल उठाता हूं, बड़ा बड़ा दर्द झेला साहब हमने बीते पांच पांच छह वर्षों में, और उस दर्द को चार पंक्तियों में बांध के आपसे सवाल करता हूं, आपसे पूरा देश ये सवाल पूछ रहा है। ठेठ गांव में बनी अटारी, ठेठ गांव में बनी अटारी भी आकाश चूमती थी, ठेठ गांव में बनी अटारी भी आकाश चूमती थी, और सियासत सूबे की सैफई के गिर्द घूमती थी। ऐसा मेला लगा हुआ था दौलत का दरिया बहता, सुलग रहा था नगर मुजफ्फर तब सैफई झूमती थी।
बहुत अच्छे, बहुत
आप मुझे, आप तो वहीं के हैं, आप मुझे ये बताइए क्या पहली बार सैफई महोत्सव हो रहा था?
बिल्कुल।
हर साल सैफई महोत्सव होता है, ठीक है, ऐसा नहीं था कि दंगा दंगा की वजह से सैफई महोत्सव हो रहा था, खुद बताइए।
लेकिन जब जब इस तरह के दंगे होते हैं या राष्ट्र जब किसी बड़े शोक में जाता है तो हम हर्ष के उत्सव बंद कर देते हैं, यह भी अपनी जगह
नहीं नहीं नहीं, ये ये बात गलत है, ये आरोप गलत है। अगर हम अगर
अरे आप
सच्चाई है।
पहली बार ये चीज होती तो मैं मान सकता हूं।
अनिल जी, मैं छोटा सा उदाहरण, मैं छोटा सा उदाहरण देना चाहूंगा।
अब मैं रोजगारी पे आ रहा हूं सर, सर सर रोजगारी का सुन लीजिए, फिर आपकी सुन लूंगा।
नोट नोटबंदी में इतने
भाई साहब
सर रोजगारी तो सुन लीजिए, आप सुन तो लीजिए।
लोग मरे तो मायावती जी ने जन्मदिन नहीं मनाया, और मुजफ्फरनगर में इतना बड़ा काम हुआ और आपने सैफई।
आप देखिए, वो किसी का जन्मदिन नहीं था, वो वो एक सांस्कृतिक प्रोग्राम था, वो हर साल मनाया जाता है, वो भी किसी की याद में ही मनाया जाता है। ऐसे
आप सब लोगों ने बड़ा विकास किया, आप सब लोगों का बहुत काम बोल रहा है, खूब लैपटॉप वगैरह बांटे हैं आप लोगों ने। तो मैं जब एक चीज पूछना चाहता हूं कि कहीं ऐसा ना हो कि आपके लैपटॉप का मामला बिखर जाए, क्योंकि कई सारी भर्तियां उत्तर प्रदेश में रुकी हुई हैं, चाहे पुलिस की हो चाहे गवर्नमेंट मास्टरों की हो, टीचरों की हो। तो मैं आपसे कहता हूं कि बेरोजगार लोग बुरा हाल न कर दे, बेरोजगार लोग बुरा हाल न कर दे, भर्ती रुकी हुई है वो बदहाल न कर दे, भर्ती रुकी हुई है वो बदहाल न कर दे। स्मार्टफोन बांट रहे हो जिन्हें टीपू, टीपू कौन है आप सब लोग जानते हैं कि स्मार्टफोन बांट रहे हो जिन्हें टीपू, वो लोग कहीं आपको मिस कॉल न कर दें, वो लोग कहीं
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
देखिए दोस्त,
आपको मिस कॉल न कर दें।
स्मार्टफोन हम लोग बांट रहे हैं, आप ये नोटबंदी की बात कर रहे हैं, ये डिजिटल इंडिया की बात कर रही हैं।
याद आ रही है,
अरे नुपुर जी सुन भी लीजिए ना, आप डिजिटल इंडिया बिना मोबाइल के कैसे कर लेंगे?
हम आपकी सुनने जा रहे हैं, आप अपना जवाब नहीं दे पा रहे हैं।
और इन्हीं मंत्री जी पर अनिल यादव जी, आपकी पार्टी का रुख क्या रहा? ताजी घटना है कि काम बोलता है ये सुनकर दिल में दर्द उमड़ता है, काम बोलता है, ये सुनकर दिल में दर्द उमड़ता है। रेप करे नेता, अबला को नाक रगड़ना पड़ता है, और डीजीपी तक की कोई, डीजीपी तक की कोई औकात नहीं है यूपी में। मंत्री जी पर केस का ऑर्डर कोर्ट को देना पड़ता है।
वाह वाह।
मंत्री जी पर केस का ऑर्डर कोर्ट को देना पड़ता है।
कोर्ट को
जवाब दीजिए।
अरे नुपुर जी, इतना चिल, इतना चिल्ला चिल्ला के बता रही हैं, एक बार निहाल चंद का केस भी बता दीजिए। मंत्री बना लिया था मोदी जी ने, उन पर रेप केस था और मोदी जी उन्हें बिठा के मंत्री मंडल में ले आए, केंद्रीय मंत्री, केंद्रीय।
और वो और वो बाइज्जत और वो बाइज्जत बरी भी थी और साथ में ये जो बोल रहे हैं आलोक जी, उनके साथ साथ कांग्रेस के नेताओं का नाम भी था केस में, उनके साथ कांग्रेस के नेताओं का नाम भी था।
अरे को कहाँ बली बरी हुए, कहाँ बरी हुए हैं? अरे आपको जानकारी नहीं है कहाँ। आप ये बताइए, कोर्ट समन करके बुला रही है और पुलिस कह रही है यहाँ है ही नहीं, और मोदी जी के मंत्रिमंडल में मिलते हैं वो।
आलोक जी ये ना छुपाए, बाइज्जत बरी हुए, वो हुए बाइज्जत बरी और उनके खिलाफ
नहीं नहीं, मुद्दा
अरे मोदी जी के मंत्रिमंडल में
गई अपील और साथ में कांग्रेस के नेताओं के खिलाफ भी
मुद्दा मुद्दा
मिल रहे हैं वो।
गई।
थोड़ा
नुपुर जी, नुपुर जी,
अच्छा एक
ज्यादा।
अच्छा ये बता दीजिए, जो जो गुजरात में जो चार नेता आपके गैंग रेप में पकड़े हैं, आप एक बात बता दीजिए, वो आपकी पार्टी के नहीं थे? और वो छोड़िए, आप तो आईएसआई की गोद में जाके
अच्छा एक
मैं बात बताती हूँ, मैं बात बताती हूँ,
बैठ गए।
एक
आप तो आईएसआई की गोद
दोनों के
आईएसआई के लिए काम कर रहे हैं
में जाके
जवाब दूँगी, दोनों
BJP
बैठ गए।
के जवाब दूँगी और इनके ही
के लोग,
आप राष्ट्रवाद की बात करते हैं, आप क्यों आईएसआई से
लहजे में दूँगी। दूं दूं एक
आईएसआई के लिए काम कर रहे हैं।
मतलब निकल रहा है आपके लोगों का?
सेकेंड, दो चीजों की बात कहूँगी और आपके लहजे में ही कहूँगी।
अच्छा आईएसआई वाला बता दीजिए बस।
आईएसआई, मैं आईएसआई भी बताऊँगी, इनका बताऊँगी। अरे चलो, हमने आतंक के समर्थकों को खिला दी जेल की हवा।
हम्म
चलो हमने तो आतंक के समर्थकों के, एक सेकंड सुनो तो सही, आतंक के समर्थकों को खिला दी जेल की हवा।
आपने कहाँ खिला दी? आपके लोग ही पकड़े गए उसमें। नहीं नहीं, खिलाई नहीं, हम कैसे मान लें?
अब क्या कहेंगे वो लोग, अब क्या कहेंगे वो लोग?
खिलाई नहीं, हम कैसे मान लें भाई?
सुनिए सुनिए, एक सेकंड, एक सेकंड, अरे
बताओ उनके नाम, बताओ उनके नाम।
अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट
नहीं नहीं,
मैं
एक मिनट एक मिनट।
गंभीर हो रहा है।
नुपुर जी से एक प्रश्न पूछना
ये
अनिल जी,
चाहूंगा।
देखिए इसमें
आप आप उत्तर दें, केवल सवाल कवियों को पूछने दें।
अब क्या कहे उनका,
नुपुर जी, नुपुर जी,
नहीं किशोर जी, फिर हमें भी मौका दीजिए।
अब क्या कहे उनका जो इशरत जहां के चल बनने चले थे पापा और फूफा।
नुपुर जी, आप एक बात बताइए। नुपुर जी से मैं पूछना चाहता हूं कि जो
एक मिनट, ये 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 साफ दिख रहा है कि नेता लोग एक दूसरे को लपेटे में लेने में बहुत कंफर्टेबल हैं।
हाँ नहीं, मैं लेता हूँ, मैं हम
आप ये ये ये
लपेटे में कवियों को लेने दें,
अपनी तरफ से कवियों की तरफ से लेते हैं और
मैं नुपुर जी से एक प्रश्न पूछना
आप केवल लपेटे में आए।
मामला थोड़ा ज्यादा गंभीर हो गया काफी।
चाहता हूं। नुपुर जी।
बहुत देर से आप खामोश बैठी थी। राष्ट्रवाद पर यही कांग्रेस और BJP लड़ते रहते हैं। आप कौन सी भूमिका अपना रही हैं इन चुनावों में कि तिलक तराजू तलवारों को खूब डांटने वाली हो, तिलक तराजू तलवारों को खूब डांटने वाली हो, जात पात में इस समाज को आप बांटने वाली हो, और दलित और मुस्लिम वाला जो कार्ड आपने खेला है, ऐसा करके आप भी केवल देश बांटने वाली हो, ऐसा करके आप भी केवल देश बांटने वाली हो।
आ,
पहले तो मैं इस बात का आपको जवाब दूं, क्योंकि जब भी बहन जी मुख्यमंत्री बनती है किसी एक समाज से नहीं बनती है।
बोल के वोट मांगे हैं कि दलित और मुस्लिम हमको वोट दो,
और नहीं वोट मांगे हैं, एक बात सुनो, भाजपा ने
हाँ, ये हुआ सुप्रीम
तुम खतरे में हो।
तो एक टिकट नहीं
कोर्ट के
आप लोग
दिया, अगर
निर्देश के बाद हुआ मैडम,
डरा डरा के वोट मांग रहे हैं, दलित को डरा रहे हैं, मुसलमान को डरा रहे हैं।
मुस्लिमों को हमने टिकट दिया तो बांटने की बात नहीं करी। जब देश आजाद हुआ तो वो भी साथ खड़े थे, मुस्लिम भी हमारे साथ खड़े थे, कंधा से कंधा मिलाए साथ खड़े थे।
अरे इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन को थोड़ी तोड़ देंगे, इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन भी नहीं मान रहे आप।
गाइडलाइन है। यस, चलिए।
चलिए एक सवाल का जवाब दे दीजिए रितु जी कि जो चुभते आँख में उन पर इनायत हो गई कैसे, जो
बहुत अच्छे।
हम्म हम्म
चुभते आँख में उन पर इनायत हो गई कैसे, उन्हीं से दूर तुमको सब शिकायत हो गई कैसे, कि जिन गुंडों की छाती पर कभी हाथी चढ़ाती थी, ये आपका नारा था कि जिन गुंडों की छाती पर कभी हाथी चढ़ाती थी, उन्हीं मुख्तार से तुमको मोहब्बत हो गई कैसे?
आए है, बहुत बढ़िया।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर।
देखिए, जो उनको इलेक्शन लड़ाई है या टिकट दी, कोई उन पे ऐसा वो नहीं है कि ठीक है वो क्या कहते हैं लड़ रहे हैं तो, लेकिन अभी भी कोई प्रूफ नहीं हुआ, कोई सबूत नहीं है।
ना।
जब तक सबूत नहीं है तो सब लोग
सबूत नहीं है पर जेल में है वो, कोई सबूत है ही नहीं ज्यादा उनके खिलाफ, वो जेल से ही लड़ते हैं, जेल से ही जीत जाते हैं।
भारतीय जनता पार्टी से पूछता हूं, आप दोनों की पीड़ा भी हो सकती है, शब्द मेरे हैं और इसका जवाब आपको देना है। आप बताइए कि घर में रखी जमा पूंजी वाला साया भी छीन लिया, घर में रखी जमा पूंजी वाला साया भी छीन लिया, जिससे काम चलाते थे वो सरमाया भी छीन लिया, पंद्रह लाख बताते थे पंद्रह पैसे भी नहीं मिले, पत की पॉकेट से मारा था वो रुपया भी छीन लिया।
वाह वाह, बहुत अच्छे।
नुपुर जी, मैं भी इसमें जोड़ना चाहूंगा, नहीं मैं जोड़ दूं, शायद उसका उत्तर भी आप दे ले कि कहा था जो करके दिखाया क्यों नहीं,
एक एक आप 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 ही दोनों के जवाब साथ में दूंगी आप
आहा,
कहा था जो करके दिखाया क्यों नहीं, मोटे माल वालों को उठाया क्यों नहीं, नोटबंदी में केवल गरीब ही मरे, नेताओं को लाइन में लगाया क्यों नहीं।
आप, मैं इतना जरूर मानती हूँ, जिनके पास घर की जमा थी ढाई लाख तक, उनकी तो वाइट थी। वैसे भी मुझे नहीं पता कितने भी अच्छे स्तर की महिला हो, ढाई लाख से ऊपर कैश घर में रखती हो।
लेकिन उस समय उस समय स्थिति ये थी कि जमा नहीं हो पा रहे थे मैडम, महिलाओं को बड़ी प्रॉब्लम
नहीं नहीं, हुई है, हुई है, ऐसा नहीं हमने
अगर, अगर नूपुर जी,
रही उस समय।
खुद जाके मदद करी है।
नूपुर
अनिल जी, अनिल जी, एक बात पूछना चाहता हूं, दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और आप विकास के दावे कर रहे हैं और विकास के नाम पर वोट भी मांग रहे हैं। मैं पूछता हूं कि जनता के पैसों पर होती ठाट बाट कब रोकोगे? जनता के पैसों पर होती ठाट बाट कब रोकोगे? हिंदू मुस्लिम दंगों वाली मार काट कब रोकोगे? और ठोक ठोक कर छाती तुमने हाईवे तो बनवा डाले, अरे हाईवे पर होने वाली ये लूटपाट कब रोकोगे? हाईवे पर होने वाली ये लूटपाट कब रोकोगे?
देखिए, डायल हंड्रेड नाम की सेवा मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने इस प्रदेश में शुरू करी। आपको बता दूं कि वो इतनी अच्छी सेवा थी कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में कॉपी कर ली। और तो छोड़िए, हमने वन जीरो नाइन जीरो शुरू किया है, दस मिनट के अंदर, पंद्रह मिनट के अंदर अगर पुलिस ना पहुंचे तो बताइएगा आप।
मुझे अनिल जी से एक बहुत जरूरी सवाल पूछना है। इनके बड़े नेता ने एक जुमला कहा था, सुरक्षा की व्यवस्था को जोड़ते हुए वो प्रश्न मैं आपसे जरूर करना चाहूंगा, आप पार्टी की तरफ से जवाब दें।
स्वागत, स्वागत,
अपराधी गुंडों की खातिर खूब खजाना खोला था, अपराधी गुंडों की खातिर खूब खजाना खोला था, आम आदमी के हिस्से में केवल खाली झोला था, एक तरफ दस नब्बे पर ही खुद की पीठ ठोंकते हो, लड़कों से गलती हो जाती है, ऐसा क्यों बोला था?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
स्टेटमेंट को गलत तरीके से पेश किया गया। वो डेथ पेनल्टी के ऊपर बात हो रही थी, उसे मीडिया ने और कुछ राजनीतिक लोगों ने राजनीतिक फायदे के लिए इस्तेमाल किया।
जिन्हें है बदायूं, बुलंदशहर और दिल्ली की निर्भया की याद, भला वो कैसे करेंगे अरुण वर्मा और गायत्री प्रजापति, गायत्री प्रजापति पे
आप
क्या बात है,
विश्वास, जरा बताइए।
अब जब।
मैं रितु जी से क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, रितु जी से।
बदायूं वाले में कितना बड़ा कितना बड़ा हाइप बना दिया पूरे उत्तर प्रदेश को, सुनिए ना।
अभी
ये लड़की है महिलाओं के खिलाफ अपराध को हाइप।
चलिए चलिए चलिए, कविता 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 कविता।
बोलो बहन जी कैसे वादा निभाइएगा, बोलो बहन जी कैसे वादा निभाइएगा, कैसे विकास होगा कुर्सी जो पाइएगा, मुस्लिम दलित गणित में सत्ता अगर मिली तो। प्रश्न देखिएगा कि मुस्लिम दलित गणित में सत्ता अगर मिली तो इस बार बोलो मूर्ति किसकी बनाइएगा।
देखो जो मूर्ति बनाई थी वो डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की थी और उसे तो सभी चाहते हैं।
अपनी भी मूर्ति आपकी भी मूर्ति बनी थी।
नहीं, सभी मानते हैं, ये तो भाजपा भी मानती है, कांग्रेस भी मानती है और
सरकार मूर्ति के नाम पे गिरी थी।
रितु जी, ये तो ये तो कई सालों से यूपी में सपा और बसपा आप पांच पांच साल का गेम खेल रही हो कि पांच साल तुम, पांच साल हम, हालात नहीं बदले, जनता गीत तुम्हारे गाती, यूपी में ये क्लेश ना होते, अपराधों का ग्राफ ना बढ़ता, दंगों के प्रवेश ना होते, और अगर तुमने भी यूपी का भरपूर विकास किया होता, पांच साल के बाद तुम ही फिर से आती, अखिलेश ना होते।
सपा भी मानती है। देखो अखिलेश पे भी लोगों ने विश्वास किया था जिस तरह ये बोलते हैं, और आज लोग बहन जी की सरकार चाहते हैं।
अगर ऐसी बात है तो ये बताइए, ये पहली बार नहीं है, तीन बार सीएम रही तुम, तीन बार सीएम रही तुम, तब तो कुछ ना कर पाई, अपने जीवित रहते तुमने अपनी प्रतिमा लगवाई, अपने जीवित रहते तुमने अपनी प्रतिमा लगवाई, अब करती हो खूब घोषणा राम राज्य को लाने की, क्या बहना ये चालें हैं सोने के हिरन दिखाने की।
हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
जवाब दीजिए।
बहन जी जो बहन जी जो बोलती है ना वो करती हैं। और आप देखो जो बहन जी ने जो विकास किया, ताजवे एक्सप्रेस बना, स्कूल कॉलेज बने, लोगों को दो दो कमरों के मकान दिए, ये किसके लिए थे?
कितने गुंडों
आलोक,
आलोक जी बहुत देर से, बहुत देर से आप मुस्कुरा रहे हैं।
हाँ, आलोक जी के पास आइए। और ये गौरव बड़े पढ़े लिखे नेता हैं, बड़ा दुर्लभ हो गए आजकल ऐसे।
हाँ हाँ, इसलिए मैं पूछ रहा हूं, इनसे पूछ रहा हूं, आप जिस व्यक्ति को प्रोजेक्ट कर रहे हैं प्रधानमंत्री बनाने के लिए, उनकी कारगुजारी जनता देखती है। एक कारगुजारी मैं रखता हूं आपके सामने और आपसे जवाब मांगता हूं, कितने हैं संजीदा वो, आपके नेताजी नाम नहीं लूंगा मैं, कितने हैं संजीदा वो जनता को दिखाते हैं, कंडोलेंस मैसेज भी कॉपी कर लिखाते हैं, कंडोलेंस मैसेज भी कॉपी कर लिखाते हैं, और आपदा की घड़ियों में, आपदा की घड़ियों में आपके ही राहुल जी छुट्टियां मनाने क्यों विदेश भाग जाते हैं?
और एक प्रश्न मैं आगे जोड़ना चाहूंगा आलोक जी, मैं भी यही जोड़ना चाहूंगा कि शक्ति कहाँ, शक्ति बताओ इतनी पाते कहाँ हो आप, शक्ति बताओ इतनी पाते कहाँ हो आप, कैसी दवा है बोलो खाते कहाँ हो आप।
समझता हूं कि कभी भी आपदा।
भाषण में जोश दिखता छुट्टी से जब से आए, भाषण में जोश दिखता छुट्टी से जब से आए, राहुल जी छुट्टियों में जाते कहाँ हो आप।
बहुत अच्छे।
देखिए, मैं तो समझता हूं कि छुट्टी मनाना किसी का भी व्यक्तिगत मामला है। जहां तक आपदा की बात है, नहीं, मैं सब, मैं उसी पर आ रहा हूं।
छुट्टियों की टाइमिंग खराब होती है साहब,
कभी भी आपदा के समय पर वो छुट्टी मनाने नहीं गए।
वो टाइमिंग सुधर जाए साहब।
जहां तक उनके कंट्रीब्यूशन की बात है, चाहे वो मनरेगा रहा हो, तमाम जो दल, पिछड़ों से गरीब से जुड़ी हुई तमाम योजनाएं यूपीए वन और टू, यूपीए टू में राहुल जी की ही देन रही हैं।
मैं अनिल जी से
नूपुर जी की पार्टी ने बड़ा मुद्दा हमारे प्रदेश को दिया था और उस मुद्दे से आप फुल फ्लैश मेजोरिटी में हमारे सूबे में आई थी। वो मुद्दा आपके लिए बहुत गौण हो गया, उस पर चर्चा नहीं हो रही। हमारे प्रदेश की जनता आपसे एक सवाल पूछती है, उसका जवाब आप दीजिए। जिससे भला देश का हो वो मंत्र कब बनवाओगे?
हाँ हाँ,
जिससे भला देश का हो वो मंत्र कब बनवाओगे? जिसमें हो विकास के मोती सागर कब बनवाओगे? यूपी में जिसकी ताकत पर ही सरकार बनाई थी, जय श्री राम बोलने वालों मंदिर कब बनवाओगे?
विनोद भाई, विनोद भाई,
एक मिनट सुनिए कि जो हीरो थे वो जीरो हैं, चर्चा में गुमनाम आ गए, बड़ बोले और ढीठ निठल्ले भी चुनाव में काम आ गए। बहुत समस्या है लेकिन उस पर सीधे मुंह बात नहीं, बहुत समस्या है लेकिन उस पर सीधे मुंह बात नहीं, जैसे ही चुनाव आया कि एजेंडे में राम आ गए।
यही सवाल अलग अंदाज में पूछना चाहता हूं। कष्ट होता है कि जब जब कुर्सी पाई तुमने, नुपुर जी आपके लोगों ने, जब जब कुर्सी पाई तुमने सत्ता मद में फूल गए, मुद्दे का झूला टंगवाया और उसी में झूल गए, और पहली बार मिली थी सत्ता जिनके नाम के नारे से सत्ता पाते ही क्यों तुम उस रामलला को भूल गए।
हम नहीं भूले, मैं इतना बता दूं, आज भी यहाँ बैठ के बता रही हूँ, हम नहीं भूले। अच्छा हुआ।
रामलला अब भी तंबू में है।
अच्छा, जब जब मैं जवाब दूं,
मोदी जी तीस देशों
लेकिन
एक सेकंड जवाब दूं।
की यात्रा कराए,
ले,
अयोध्या, अयोध्या, अयोध्या का जो वर्डिक्ट आया वो हाल ही में आया, बहुत अच्छा हुआ।
रामलला आज भी तंबू में ही है।
लेकिन मैं एक ये जरूर अब याद दिला दूं कि हम तो नहीं भूले, हमारा मुद्दा आज भी है। जरा सवाल और प्रश्न उनसे पूछिए जो
लेकिन आपको कब कब याद
आप यही चीज
राम भगवान है कि नहीं, इस पे ही
आपको कब कब याद आता है? मैं एक बात
विनोद भाई,
सवाल खड़ा कर देते
कहना चाहूंगा
विनोद भाई, विनोद
हैं कि राम भगवान है कि
कि जो हीरो
भाई, विनोद भाई, आपने कहा कि हम भूले नहीं हैं, आपको भूलने की बहुत बड़ी बीमारी है।
नहीं।
अगर भूलने की बीमारी नहीं है तो एक बात और भूल रही है, वो मैं पूछता हूं कि इतनी अच्छी, इतनी अच्छी कैसे चलते चाल बता दो मोदी जी, इतनी अच्छी कैसे चलते चाल बता दो मोदी जी, उनको इतना किया है क्यों बेहाल बता दो मोदी जी, लच्छेदार तुम्हारी बातों से ये जनता ऊब चुकी, आडवाणी जी का थोड़ा सा हाल बता दो मोदी जी।
बहुत अच्छे।
ध्यान में दीजिए कि आज भी अडवाणी जी मोदी जी की बगल में ही बैठते हैं जब भी लोकसभा में आते हैं।
मार्गदर्शक मंडल में फिर क्यों? जिनकी उंगली पकड़ के चले वो मार्गदर्शक मंडल में।
तो और मैं तो मार्ग तो उम्र भी एक चीज होती है और आज भी कुछ भी बड़ी चीज हो तो आशीर्वाद अडवाणी जी ही देते हैं।
एक मुद्दा सब लोग भूल गए हैं और बहुत ताजा मुद्दा है। बयानबाजियां इनकी कैसी हैं, आपकी पार्टी कैसी है, कुछ की जिस्म दुखाती हैं, लेकिन कभी-कभी आपकी पार्टी से जो बयान आते हैं वो आत्मा को दुख देते हैं। कश्मीर में मरे जिहादी, दर्द जताने लगते हो, बटला हाउस में जाकर के अश्रु बहाने लगते हो और प्रश्न उठाते हो सेना की सर्जिकल स्ट्राइक पर, पत्थरबाजों को लेकिन मासूम बताने लगते हो।
देखिए, मैं समझता हूं किसी भी पत्थरबाज को किसी ने मासूम नहीं बचाया, बताया। 700 पत्थरबाजों को ईद से पहले दिन छोड़ा गया। मोदी जी कह रहे थे इनके हाथ में लैपटॉप देंगे, उनका क्या हुआ? क्या वही पत्थरबाज दोबारा से वो काम नहीं कर रहे हैं? बाटला हाउस पर जो हुआ पूरी तरह से गृह मंत्रालय ने अपना बयान दिया। अगर किसी व्यक्ति ने दिया, ना कांग्रेस पार्टी ना आलोक शर्मा उनके साथ खड़ा है।
आपके ही लहजे में एक मैं जरा एक बात पूछना चाहती हूँ आपसे और बताना भी चाहती हूँ कि जिनके हाथ में होना चाहिए था कलम, उनके हाथ में पत्थर हो, जिनके हाथ में होनी चाहिए थी किताब, उनके हाथ में थामी आपने बंदूक हो।
हम्म।
अब क्या बताएं गालिब तुम्हें, अब क्या बताएं गालिब तुम्हें, जब विपक्षी नेता आतंक के मामले में थोड़ा बेशरम है।
ये जो बयान आते हैं ना कि किसी आतंकी की देहरी पर जाकर आंसू बहा दिए, लालच केवल एक है, एक धर्म विशेष का वोट पाना। लेकिन ये, ये मानसिकता को भी मैं गलत मानता हूं। और देश की जनता सुने और कांग्रेस के लोग भी सुने कि जब चाहा तोड़ा, जब चाहा तोड़ा खाया, अखरोट बनाकर रखा है। जब चाहा तोड़ा खाया, अखरोट बनाकर रखा है, सिर्फ इलेक्शन में पहना वो कोट बनाकर रखा है, और सालों साल रहे सत्ता में, फिर इतनी बदहाली क्यों? मुसलमान को तुमने केवल वोट बनाकर रखा है।
और इसी से जुड़ता मैं, मैं भी अलग-अलग सबसे पूछ चुका हूं एक सवाल सब पार्टियों के लिए, क्योंकि चुनाव आते ही धर्म गुरुओं से फतवे भी जारी होने लगे हैं। तब कह, तब पूछना चाहता हूं कि सियासत की कलम को खून में मेरे डुबाते हो, सियासत की कलम को खून में मेरे डुबाते हो, बचाने कुर्सियां अपनी तुम आपस में लड़ाते हो, सियासी सेंक कर रोटी सदा नफरत के चूल्हों पर, हमें इंसान से हिंदू मुसलमान क्यों बनाते हो?
कविराज जी ने, चौहान जी ने पूछा कि 60 साल में, 70 साल में आपने केवल वोट बैंक बनाया। मैं समझता हूं कि दो सौ तैंतालीस रुपए पर कैपिटा इनकम उन्नीस सौ सैंतालीस में एवरेज थी मुस्लिम्स की, केवल 14 रुपए थी। आज वो लगभग पैरेलल आकर खड़े हुए हैं। कांग्रेस
जरा इनकी, जरा इनकी अपनी मैनिफेस्टो याद दिला दूं जिसमें ये साफ कहते हैं कि भैया हम सिर्फ एक माइनॉरिटी, ऑल माइनॉरिटीज नहीं, हम सिर्फ एक माइनॉरिटी, मुस्लिम माइनॉरिटी का भला करेंगे। और साथ में इनके प्रधानमंत्री कह देते हैं the first right, the first right on natural national resources is of Muslims. क्यों भैया, बाकी लोग क्या इस सेक्युलर देश में नहीं रहते हैं?
पापा को तसल्ली दो और चाचा को पटा लो,
आहा,
बढ़िया।
पापा को तसल्ली दो और चाचा को पटा लो, बीती क्या अमर सिंह पे थोड़ा कष्ट बटा लो, बीती क्या अमर सिंह पे उनका कष्ट बटा लो। और यूपी संभालने की चिंता बाद में करना, पहले तो अपना टूटता परिवार संभालो, पहले तो अपना टूटता परिवार संभालो।
अनिल जी, अनिल जी, बिल्कुल मिलता जुलता सवाल, बिल्कुल मिलता जुलता सवाल, आप एक बार में ही उसका उत्तर दे सकते हैं, इसलिए पूछता हूं कि आधी शक्ति उधार लिए हो, आधी शक्ति उधार लिए हो, फिर मन का कैसे होगा? 2012 वाला फिर से जलवा कैसे होगा? सैफई में बंटवारे की तहरीर दिखाई देती है, जो घर का ही नहीं हुआ वो हम सबका कैसे होगा?
बहुत अच्छे।
देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे उत्तर प्रदेश में, सबसे बड़ी पेंशन योजना उत्तर प्रदेश में, देश में डायल हंड्रेड नाम की सुविधा उत्तर प्रदेश में, वन जीरो नाइन जीरो उत्तर प्रदेश में, वीट के प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश नंबर वन, शुगर के प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश नंबर वन, दूध के उत्पादन में उत्तर प्रदेश नंबर वन।
रितु जी, जब आप, आप ईमानदारी और पारदर्शिता की बात आपकी पार्टी की तरफ से होती है तब एक प्रश्न उठता है, छोड़ छोड़कर नेता भागा, इतना क्यों लाचार हो गया?
नहीं, इनका तो
क्यों बहुजन समाज पार्टी में पैसा ही आधार हो गया?
हम्म?
और दीन दुखी दलितों की आंखें रो रो तुमसे पूछ रही हैं, भीमराव के मंदिर में कैसे टिकटों का व्यापार हो गया?
हाँ।
भीमराव के मंदिर में।
मैं एक सबसे बड़ा सबूत हूँ जिसने 2013 से न्यू दिल्ली के विधानसभा इलेक्शन लड़ा और वो भी उस सीट से न्यू दिल्ली से। तो मैंने तो एक पैसा नहीं दिया, लेकिन मैं तो कहती हूँ जो नेता बोलता है वो सबूत दे दे।
जब BJP गवर्नमेंट केंद्र में आई थी, उन्होंने आते ही एक बहुत बड़ा सब्ज बाग दिखाया था जो डिपेंड होता है आकर के नूपुर जी से। मैं एक सवाल उनसे पूछना चाहता हूं, सरहद पर हमला करने वालों के कंधे झुके नहीं, जवाब दीजिए। सरहद पर हमला करने वालों के कंधे झुके नहीं, देश बांटने वालों के मंसूबे अब तक फुके नहीं, हम कैसे विश्वास करें तस्वीर बदलने वाले हो, बुलेट ट्रेन चलवाने वालों रेल हादसे रुके नहीं।
वाह बढ़िया।
एक एड ऑन कर दूं मैं इसी में, शहादतों वाली शहीदों वाली बात हुई, आपने सर्जिकल स्ट्राइक का बहुत ढिंडोरा पीटा, लेकिन असलियत यह है कि आज भी आतंकी हमले रुके नहीं हैं। हमारा एक जवान कमांडेंट सीआरपीएफ का जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा है। मैं पूछना चाहता हूं, कायरता का तेल चढ़ा है लाचारी की बाती पर, छप्पन इंची सीना दिखाने की जरूरत है नुपुर जी। कायरता का तेल चढ़ा है लाचारी की बाती पर, दुश्मन नंगा नाच रहे हैं भारत मां की छाती पर। हम आतंकी हमलों पर बस दो आंसू रो देते हैं, गीदड़ चार मारने में हम कई शेर खो देते हैं। अब हमें तुम मत रखिए झूठी किसी दिलासा में, क्रोध नहीं अब क्यों दिखता है आज ऋषि दुर्वासा में प्रश्न आता है, क्रोध नहीं अब क्यों दिखता है आज ऋषि दुर्वासा में, और कब रगड़ेगा पाकिस्तान नाक रहम की आशा में, और कब बोलेगा भारत अपना इजराइल की भाषा में, कब बोलेगा भारत अपना
मैं आपसे
वाह बढ़िया।
इजराइल की भाषा में।
मैं आपसे सौ प्रतिशत बिल्कुल सहमति रखती हूँ इस बात पे। और मैं आपको एक मैं आपको एक बात और बता दूं ऐसा नहीं है कि भाई हमारे बॉर्डर पे हमले पहले से नहीं हो रहे और पिछले दो साल में ही हुए हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये हमारे लिए आम बात बन चुकी है बॉर्डर पे जितने भी हमारे नौजवान सैनिक वहां पे ड्यूटी पे हैं। लेकिन एक बात जरा गौर कीजिएगा, जब हमारे आर्मी के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कहते हैं कि जो इंटरनल जो इंटरनल प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और इन आतंकवादियों का साथ देते हैं उनको भी उसी लहजे में जवाब दिया जाएगा, तो कांग्रेस और बाकी विपक्षी दल जो मैंने पहले कहा था ये जरा घटिया राजनीति से करने में चूकते नहीं।
जब मैंने कहा तो वो समय और था। इटावा के चुनाव में क्या कहा, वो इटावा की बात है।
माता जी जो मेरी हैं उन्होंने सबको एकत्रित करने की, सबको जोड़ के रखने की उनका रोल बहुत बड़ा रहा है।
प्रतीक और अखिलेश मेरी दो आंखें।
कि अगर बेहाल यूपी है तो किसका दोष है प्यारे, अगर बेहाल यूपी है तो किसका दोष है प्यारे, मुझे मालूम है ये चार दिन का जोश है प्यारे, जिसे थे कोसते कल तक उन्हीं से दोस्ती कर ली। अनिल जी आपकी तरफ भी इशारा है कि जिन्हें थे कोसते कल तक उन्हीं से दोस्ती कर ली, निकलती अब नहीं बोली बहुत खामोश है प्यारे।
बहुत अच्छे।
तो क्यों ऐसी स्थिति है?
नहीं, मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी की बोली पहले भी निकल रही थी, आज भी निकल रही है।
नहीं, आप सपा के खिलाफ बोलते थे, अब सपा के खिलाफ चुप हैं,
अगर आज भी वहां पर लॉ एंड ऑर्डर की या गठबंधन की सरकार के बाद कोई दिक्कत आएगी तो सबसे पहले कांग्रेस आवाज।
मतलब अभी खराब है।
नहीं, ये ये सवाल ये सवाल कांग्रेस से बार बार होता है।
और
नूपुर जी, नूपुर जी, मेरा सवाल आपसे है।
नहीं, एक मिनट, ये सवाल कांग्रेस से बार बार होता है कि आपने 27 साल बेहाल कह के क्यों बोल दिया, इनसे कोई नहीं पूछता कि आपको
मैं मैं एक प्रश्न,
एक्चुअली किशोर जी, ये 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 जय ये जय और वीरू की ये जय और वीरू की वो जोड़ी है जिसमें शोले में इस बार गब्बर सिंह नहीं ठाकुर मारा जाएगा।
आपको बोलते थे।
मैं पूछता हूं भाई साहब, आप बताइए, जो पंजा अब तक दुश्मन था, जो पंजा अब तक दुश्मन था उसको तुमने थाम लिया, जो था नाम डुबाने वाला उसका कैसे नाम लिया?
हम्म
सूबे की जनता तुम पर ये ही इल्जाम लगाती है, गुंडे और माफिया लोगों से अब तक है काम लिया।
अपराधों के अपराधों के शरबत में सेम जवाब है, सेम जवाब है।
अच्छा एक अरे मेरा जवाब तो सुन लीजिए, मैं जब भी जवाब देना आता हूँ फिर।
करण अर्जुन आएंगे। अपराधों के शरबत में विकास घोलता है और घर का व्यक्ति ही संसद के द्वार खोलता है, और देख भतीजे को चाचा का दिल डोलता है, ऐसे ही क्या भैया काम बोलता है।
देखिए, काम बोलता पे तो मैंने जवाब दिया ही था, पहले गठबंधन पे बता देता हूँ। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी ने पहले भी कहा कि हम लोग सक्षम थे क्योंकि पिछले पांच साल में हमने इतना काम किया है, हर वर्ग के लिए काम किया है कि हम लोग अपने बलबूते पे सरकार बनाते। इस गठबंधन से हम लोग तीन सौ से ज्यादा सीटें जीतने जा रहे हैं।
रचना।
बिल्कुल कल की घटना है, आपके किसी पार्टी ने कहा कि मुसलमान खाली बैठा रहेगा तो बच्चे पैदा करेगा। बिल्कुल ताजा ताजा घटना है, आप वहीं से सुनिए। मैं गलत कह रहा हूं किशोर जी? बिल्कुल कल की घटना है कि कितना विकास किए, अरे भाई सुन लो पहले, उत्तर भी देंगे ये कि कितना विकास किए अखिलेश जी बताओ, लोग भी तराजू लेके काम तोलने लगे हैं। कितना विकास किए अखिलेश जी बताओ, लोग भी तराजू लेके काम तोलने लगे हैं। और घर का विवाद जरा साफ साफ समझाओ, चाचा ही तुम्हारे अब खिलाफ राज खोलने लगे हैं। और खाली है मुसलमान, खाली है मुसलमान तो नौकरी नहीं दिए क्यों? आपकी गलती है, सरकार आपकी थी कि खाली है मुसलमान तो नौकरी नहीं दिए क्यों? आपके ही लोग सारे राज खोलने लगे हैं। और इतना तो आपका भी काम नहीं बोलता है जितना जनाब आजम खान बोलने लगे हैं। क्यों?
एक कविता में आपने मुझसे पंद्रह सोलह क्वेश्चन पूछ लिए।
आप जवाब दीजिए ना,
अब आप मुझे अगर पूरा टाइम देंगे तो पंद्रह का पंद्रह जवाब दे दूंगा।
बताइए बताइए बताइए।
अब बताइए कौन से का आप जवाब सुने। देखिए पहले पहले पहले
आजम खान, आजम खान।
आजम खान ने ऐसी टिप्पणी क्यों की और क्यों ऐसा करते हैं?
पहले शिवपाल जी की बात करता हूं। कल ही शिवपाल जी ने यह कहा कि नेताजी का आशीर्वाद है हम पर और, और कहीं कोई दिक्कत नहीं है पार्टी में। तो ये कहां विरोधी खेमे में प्रचार करें?
और वो प्रचार भी कर रहे हैं विरोधी खेमे में जाके।
वो हमारी पार्टी के कैंडिडेट हैं, जसवंत नगर से चुनाव लड़ रहे हैं। आप कहां बात कर रहे हैं?
रालोद, रालोद के पार्टी के कैंडिडेट रालोद।
आप हमारे परिवार में क्यों लड़ाई कराना चाह रहे हैं भैया?
अच्छा, आखिरी, आखिरी एक मिनट, एक मिनट,
राहुल गांधी तो अपना खुद का ही कुर्ता फाड़ के फेंक गए भैया, आज समझ नहीं आया है कैसे।
आखिरी, आखिरी चरण है। मैं, मैं आजम खान पे बस जवाब ले लेते हैं अनिल जी का।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
आजम खान जी तो फेंके हुए हैं।
देखिए अब देखिए आप ऐसे अनर्गल बातें करेंगे।
आप ऐसे उनके बहके में पुलिस क्यों गई थी?
आप रितु जी ऐसे क्यों कर रही हैं?
रक्षा मंत्री देश का सुरक्षा तंत्र खा गए हैं, कृषि मंत्री चारा चीनी गेहूं धान खा गए, और नियम कानून सदाचार सब चर गए, सरकारी बैल सारा संविधान खा गए, सरकारी बैल सारा संविधान खा गए।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ यहाँ शामिल होने के लिए। Lapete Me Netaji चुनाव का सबसे अनोखा शो फिर हाजिर होगा। ये चौथा संस्करण आपने देखा जिसमें हमारे साथ थे औरैया से अजय अंजाम जी, रोहित चौधरी साहब इटावा से, सैफई से गौरव चौहान जी, बनारस से विनोद पांडे जी, और मैं शुक्रिया अदा करूंगा सभी नेताओं का भी, समाजवादी पार्टी से अनिल यादव, रितु सिंह जी बीएसपी समर्थक, और BJP से नुपुर शर्मा जी, आलोक जी हमारे साथ थे कांग्रेस से। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए आप News18 India.